हेलो बच्चों, हेलो, कैसे हो आप सब? I hope आप सभी अपने घरों पर एकदम स्वस्थ हैं, मस्त हैं और JEE 2024 की तैयारी में लगे हुए हैं। तो बच्चों, एग्जाम बहुत ही जल्द नजदीक आने वाला है, ठीक है, ओके। जनवरी में आपका फर्स्ट सेशन होगा और फिर शायद उसके बाद अप्रैल में सेकंड सेशन आ जाए। और 2024 में लोकसभा लोकसभा के भी इलेक्शन आ रहे हैं, तो हो सकता है कि एग्जाम की डेट में कुछ ना कुछ बदलाव आए। लेकिन मैं आपको यह कह दूं कि JEE Mains का फर्स्ट सेशन या तो जनवरी के मिड में आएगा या लास्ट में आएगा या फरवरी में आएगा, वो तो फिक्स है, उसमें इतना ज्यादा कोई चेंज नहीं आएगा। डेट इन्हीं दो महीने में से किसी एक की आएगी। अब अगर हम बात करें JEE Mains का एग्जाम हम देने वाले हैं और हम उस एग्जाम के जरिए एक बढ़िया से एनआईटी कॉलेज में दाखिला लेने वाले हैं, और अगर और बढ़िया स्कोर कर देते हैं तो फिर हम आगे चल करके जेईई एडवांस को भी बहुत अच्छी तरीके से क्रैक कर देंगे और उसमें भी फिर हम क्वालिफाई करके एक आईआईटी हासिल कर लेंगे बढ़िया से। तो हमें कितने मिनिमम स्कोर चाहिए, हमारा स्कोर कितना हो कि हम एक बढ़िया एनआईटी में प्रवेश ले सकें। ओके, तो आज का ये सेशन उसी बात को लेकर के हमने आपके लिए बनाया है। तो इस सेशन में हम उन सारी बातों को समझेंगे बेटा जो कि आपके लिए JEE Mains 2024 को क्रैक करने में आपकी पूरी पूरी हेल्प करेगी। तो सब बच्चों को बढ़िया से ये सेशन देखना है, अपने दोस्तों को भी आपको इस सेशन को शेयर करना है। तो जरा देखो ध्यान से, इस सेशन को हम आगे बढ़ाते हैं, हर एक बात को क्लियर करते हैं, हर एक पहलू को समझते हैं। तो सबसे पहले तो आपको मैं बता दूं कि यार आपका जो JEE Mains का एग्जाम होता है वो कितने मार्क्स का होता है। वो होता है आपके 300 मार्क्स का, ठीक है। पहले वो 360 मार्क्स का होता था, लेकिन फिर बाद में बहुत चेंज हुए उससे, फिर आपके यहां पर ये 300 मार्क्स का पेपर होता है। फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स तीनों 100 100 मार्क्स के होते हैं। तो आपको ये पता चल गया कि भैया मैक्सिमम इतने मार्क्स का होता है और हर एक सब्जेक्ट का ये ये यहां पर मार्किंग होती है इस तरीके से। अब अगली बात कि किस सब्जेक्ट के कितने कितने क्वेश्चंस आते हैं, तो यार जरा देखो ध्यान से, ओवरऑल 100 के 90 क्वेश्चंस इसमें पूछे जाते हैं। 30 30 30 तीनों फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स तीनों के 30 30 क्वेश्चन रहेंगे, और जिसमें ये 30 क्वेश्चन दो सेक्शन में डिवाइड होते हैं। सेक्शन ए में 20 क्वेश्चन होंगे जो कि सभी आपको करने जरूरी है, जितने आपसे हो सके कर सकते हो उसमें से। और सेक्शन बी, सेक्शन बी में होते हैं बेटा आपके 10 क्वेश्चन, 10 में से कोई 5 आपको लगाने होते हैं। तो टोटल एक सब्जेक्ट के आपको 25 क्वेश्चन करने होते हैं, ठीक है। तो तीन सब्जेक्ट के लगभग लगभग आपको 75 क्वेश्चन मैक्सिमम आपको अटेम्प्ट करने हैं। ओके, तो हमें यह पता चल गया कि यार कितने मार्क्स का पेपर होता है, हमें यह पता चल गया किस सब्जेक्ट के कितने क्वेश्चंस आते हैं। इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों का सिलेबस आता है, इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों का सिलेबस आता है। तो आपको ये बात भी पता चल गई। अब अगली बात, ये तो आपके लिए एक ओवरऑल नॉलेज की यार JEE Mains में क्या क्या चीजें आती है, कितने मार्क्स का आता है, किस सब्जेक्ट में कितने क्या क्या आता है, सारी चीजें हमने देख ली। अब जरा देखो ध्यान से अगली बात कि अगर मुझे सिलेक्शन चाहिए JEE Mains में तो कौन कौन से फैक्टर यहां पर आपके सिलेक्शन को डिसाइड करेंगे। पहला फैक्टर एग्जाम का लेवल। आपको पता है या नहीं पता है तो बेटा मैं आपको बता देता हूं कि JEE Mains में जो एग्जाम होता है, जैसे कि अगर मैं लास्ट ईयर बात करूं, जनवरी में जो एग्जाम हुआ था, दो सेशन होते हैं, एक जनवरी में हुआ था और एक अप्रैल में हुआ था। तो जनवरी में जो एग्जाम हुआ था वो हर एक दिन दो अलग अलग सेशन हुए थे उसके। फर्स्ट अलग अलग शिफ्ट में हुआ था, चौबीस को शिफ्ट वन, फिर शिफ्ट टू, फिर पच्चीस को शिफ्ट वन, शिफ्ट टू, ऐसे हर एक दिन दो दो शिफ्ट हुई। तो ऐसा तो है नहीं कि एक ही पेपर दोनों शिफ्ट में पूछा जाए या हर दिन सेम ही पेपर पूछा जाए। हर एक पेपर में अलग अलग क्वेश्चंस आते हैं, तो हर एक पेपर का लेवल भी अलग अलग होता है। तो आपने किस दिन किस शिफ्ट में पेपर दिया है उसके लेवल के ऊपर भी डिपेंड करता है कि यार आपको कितने मिनिमम स्कोर चाहिए या कितने ज्यादा से ज्यादा स्कोर चाहिए ताकि आप अपने जेईई एडवांस JEE Mains के एग्जाम को क्लियर कर सकें और अच्छा इतना स्कोर बना सकें कि आप बढ़िया एनआईटी में दाखिला ले सकें। तो आपका एग्जाम का लेवल कैसा है वो भी मैटर करता है। दूसरी बात, यहां पर नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने हैं। अगर मैं बात करूं पिछले सालों की, 2023 के अंदर लगभग लगभग ग्यारह लाख, साढ़े ग्यारह लाख बच्चों ने एग्जाम दिया था। लास्ट ईयर अगर मैं बात करूं 2023 की, तो लगभग लगभग बेटा 11 लाख प्लस स्टूडेंट्स ने, 11 लाख प्लस स्टूडेंट्स ने ये एग्जाम दिया था। इस साल थोड़े ज्यादा ही होंगे, इस साल थोड़े नंबर ऑफ कैंडिडेट ज्यादा होने वाले हैं। 2024 में बेटा जी ये कैंडिडेट लगभग लगभग 13 लाख प्लस होने वाले हैं, कम से कम इतने तो होंगे ही होंगे। ओके, तो कंपटीशन हर साल बढ़ रहा है, कंपटीशन हर साल बढ़ रहा है, ये बात तो क्लियर हो चुकी है। तो कहीं ना कहीं हमें इन मुद्दों के लिए बढ़िया से अपने आप को तैयार करना होगा कि यार हर साल नंबर ऑफ स्टूडेंट बढ़ रहे हैं, तो हमें मेहनत भी उस हिसाब से करनी पड़ेगी। तो आपका सिलेक्शन एग्जाम का लेवल कैसा है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। अगर एग्जाम का लेवल बहुत हार्ड है, बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट पेपर आया है, तो इसका मतलब यह है कि अगर आप कम नंबर लेकर आ रहे हो ना तो भी आपके सिलेक्शन के चांस है। और अगर पेपर बहुत ही ज्यादा इजी है तो आपने उस पेपर में बहुत अच्छे मार्क्स लेकर के आए हो, और मान लो किसी दूसरे दिन कोई ऐसी शिफ्ट आई जिसमें पेपर हार्ड आया, भले उसमें कम स्कोर आया, तो भी बात बराबर है। ठीक है, नॉर्मलाइजेशन के हिसाब से ही फिर आपकी फाइनल रैंक डिसाइड की जाती है।
तो कहीं ना कहीं सर हमें कितना मिनिमम स्कोर लाना होगा, कितना मिनिमम स्कोर लेकर आए, हमें तो पता नहीं चलता। हम तो एक पेपर देकर आते हैं, पता नहीं हमारा किस दिन किस शिफ्ट में पेपर होगा। तो हमें तो वो Safe Score बता दो, इतना लेकर आ जाओ काम बन जाए। तो मैं आपको बता देता हूं, पहली बात तो जैसे कि जनवरी 2023 की मैं बात करूं और अप्रैल 2023 की मैं बात करूं, ठीक है, लास्ट ईयर की मैं बात कर रहा हूं, तो जनवरी 2023 वाला सेशन कहीं ना कहीं बच्चों के लिए थोड़ा हार्ड था। हर बार ऐसा ही होता है, जनवरी वाला सेशन थोड़ा हार्ड लगता है, अप्रैल वाला इजी लगता है। क्यों? क्योंकि बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जिन्होंने अपना सिलेबस पूरा कंप्लीट नहीं किया हुआ होता है, या फिर उस टाइम पर वो बोर्ड की प्रिपरेशन में बिजी रहते हैं। तो इस टाइम पर बच्चों के मार्क्स कम आते हैं, मार्क्स कम आते हैं तो यहां पर कम मार्क्स लाने पर भी आपके बढ़िया परसेंटाइल बनेगी, इस बात की गारंटी है। 99 प्लस परसेंटाइल, 99 परसेंटाइल बनाने के लिए यहां पर आपको लगभग लगभग 170 प्लस स्कोर करना था, जिसमें आपके 99 प्लस परसेंटाइल बन जाता, बन जा, बन गया था। और अप्रैल की बात करूं तो 99 परसेंटाइल बनाने के लिए, 99 परसेंटाइल बनाने के लिए अप्रैल में उन्हीं बच्चों को लगभग लगभग 180 से प्लस मार्क्स लाने पड़ेंगे, पड़े थे, तब जाकर के वो इतने स्कोर पर पहुंचे, तब जाकर के वो 99 प्लस स्कोर पर पहुंचे। ऐसा क्या, ऐसा क्या हुआ कि यहां पर कम मार्क्स में ही सिलेक्शन हो जा रहा है, 99 अबव परसेंटाइल बन जा रहा है, वहां ज्यादा, क्योंकि अब वो बच्चे जो पहले बोर्ड एग्जाम में बिजी थे या उन्होंने पहले इतना सिलेबस कवर नहीं किया था, अब उनको एनफ टाइम मिल गया, अब उन्होंने बढ़िया सिलेबस कवर कर लिया, रिवीजन कर लिया, मॉक टेस्ट लगा लिए, क्वेश्चंस लगा लिए, PYQs लगा लिए, तो अब उनका कॉन्फिडेंस बढ़ गया ना, तो आपका अब कंपटीशन बढ़ गया, कंपटीशन बढ़ गया तो मार्क्स ज्यादा लाने पड़ेंगे। तो यहां पर भी उसी तरीके से, ऐसा नहीं कि ये 2023 में ही हुआ है, 2022 में, 2021 में, इस टाइम पर भी ये ऐसा हुआ है। ओके, तो आपको ये मिनिमम क्राइटेरिया तो पता हो। अब बात करें सर 2024 में कितना रह सकता है, कोई आइडिया देखो, आइडिया बताओ। तो जरा देखो ध्यान से, अगर हम बात करें जनवरी 2024 की, तो हम तो ये मान के चल रहे हैं कि हमारा जो फर्स्ट अटेम्प्ट होगा 2024 का वो जनवरी के आसपास आ जाएगा। तो इसके अंदर अगर मुझे 99 प्लस परसेंटाइल बनाना है तो क्या मेरे लिए Safe Score हो? तो कहीं ना कहीं आपको यह पता होना चाहिए कि 300 नंबर का पेपर होता है। 300 नंबर में से अगर आप लगभग लगभग 180 प्लस स्कोर लेकर आ जाते हैं बेटा, तो आपका डेफिनेटली 99 अबव परसेंटाइल बनेगा, डेफिनेटली बनेगा। ओके, कोशिश करें इससे ज्यादा ही लेकर आए, क्योंकि नंबर ऑफ कैंडिडेट बढ़ने वाले हैं। ओके, नंबर ऑफ कैंडिडेट बढ़ने वाले हैं, तो 180 प्लस स्कोर तो आपका होना ही चाहिए 300 में से, क्योंकि हम तो पेपर देंगे, पेपर में तो हम ये देखेंगे ना हमारे कितने क्वेश्चन सही है, उस हिसाब से हम नंबरिंग करेंगे। परसेंटाइल तो लास्ट में आता है जब रिजल्ट आता है, तो आपको तो इतने नंबर लेकर के आने चाहिए ताकि आप 99 अबव परसेंटाइल बना सकें। और अगर आपके JEE Mains में इतना स्कोर आता है तो आपकी एनआईटी तो सिक्योर है, और वो भी एक बढ़िया डिसेंट ब्रांच के साथ, जैसे ही कंप्यूटर साइंस आपको मिल जाएगी एक अच्छी एनआईटी में, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो। और अगर आप अप्रैल वाले सेशन की बात करें 2024 में, तो बेटा जी अगर आप 99 अबव परसेंटाइल बनाने की कोशिश करना चाहते हो तो फिर आपको वही मिनिमम स्कोर अप्रोक्स 200 प्लस खींचना पड़ेगा, तब जाकर के आपके 99 अबव परसेंटाइल बनेगी। तो जो जनवरी वाला एग्जाम है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहां पर कंपटीशन कम होता है, वहां कंपटीशन ऑटोमेटिक बढ़ जाता है। बच्चे वही रहते हैं, ठीक है, मोस्टली बच्चे वही रहेंगे, फिर भी कंपटीशन वहां ज्यादा, क्योंकि हर एक ने ज्यादा पढ़ा है, टाइम सबको एक्स्ट्रा मिला है। अगर 14 लाख बच्चे पेपर दे रहे हैं तो 14 लाख बच्चों को वापस से 2 महीने का गैप मिल गया ना, फरवरी मार्च का, तो हर एक बच्चा कहीं ना कहीं एक्स्ट्रा पढ़ेगा, तो फिर मार्क्स तो पहले से ज्यादा आएंगे उसके। तो कहीं ना कहीं परसेंटाइल ज्यादा लाना है, 99 अबव परसेंटाइल लाना है, तो आपको 200 प्लस मार्क्स ऑब्टेन करने पड़ेंगे, तब जाकर के आप अपने ड्रीम एनआईटी कॉलेज में जा सकते हो। और जिसने 200 प्लस स्कोर कर दिया JEE Mains में, तो डेफिनेटली वो जेईई एडवांस भी क्रैक कर सकता है, डेफिनेटली करेगा और एक अच्छे आईआईटी में दाखिला लेगा। तो आपको यह पता होना चाहिए कि यार मेरे इतने मिनिमम मार्क्स तो आने ही चाहिए। तो अगर आप बेटा यहां पर 180 प्लस का टारगेट लेके चल रहे हो तो आपका काम बन जाएगा, तो आपको एनआईटी भी मिल जाएगी और आप जेईई एडवांस भी क्वालिफाई करके आईआईटी भी दाखिला, आईआईटी में भी दाखिला ले लोगे, ठीक है। एनआईटी JEE Mains से मिलेगी, जेईई एडवांस आप जेईई एडवांस का एग्जाम आप दोगे तो फिर आप एनआई आईआईटी भी निकाल दोगे, आईआईटी में भी दाखिला ले लोगे।
समझ में आया? तो ये एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है जिससे होकर के आप गुजरोगे और जिसमें बढ़िया करोगे तो आपके उतने ही ज्यादा चांस है सिलेक्शन के। तो ये बात क्लियर हो गई। अब सर हम क्या-क्या कर सकते हैं इसके लिए, हमें क्या-क्या करना चाहिए जिससे कि हम इन सारी चीजों को सिस्टमेटिक मैनर में अप्लाई करके एक बढ़िया स्कोर कर सके। तो यहां पे जरा देखो ध्यान से, हमें क्या करना चाहिए, क्या-क्या चीजें हैं जो हमें फॉलो करनी चाहिए, क्योंकि अब टाइम कम बचा हुआ है। तो अब आपके पास जैसे कि मैं बात करूं, अगर आपके जनवरी फर्स्ट अटेम्प्ट की हम बात करें तो अभी चल रहा है हमारा अगस्त, जो कि अभी लास्ट में ही बचा हुआ है, ठीक है, एक दो दिन बचे हुए इसके, कुछ टाइम बचा हुआ है। तो हम बात करें सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, चार महीने हमारे पास बचे हुए, लगभग चार साढ़े चार महीने बचे हुए हैं, ठीक है, ओके। तो इन साढ़े चार महीने में अगर हम बात करें एक महीने में तीस दिन, तो लगभग लगभग एक सौ बीस दिन, एक सौ बीस, एक सौ पैंतालीस दिन हमारे पास बचे हुए हैं। मोटा मोटा तौर पर एक सौ पैंतालीस दिन हमारे पास बचे हुए हैं। तो इन एक सौ पैंतालीस दिनों में हम किस तरीके से चीजों को करें। एक सौ पैंतालीस दिन बहुत ज्यादा दिन है, बहुत सारे दिन है। अगर आप एक दिन में एक चैप्टर भी कवर करते हो ना तो भी तो हो जा रहा है। तीस तीस सब्जेक्ट, तीस तीस चैप्टर मान लो आप हर एक सब्जेक्ट के, तीस तीस चैप्टर मान लो आप इलेवेंथ ट्वेल्थ मिला करके फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स के हो जाएंगे नब्बे दिन में। बाकी दिन में रिवीजन करो, वापस से उनको रिवाइज करो। एक दिन अगर आप एक चैप्टर को देते हो तो आज भी कर लोगे, ठीक है। स्पेशली ड्रॉपर्स, जो ट्वेल्थ वाले बच्चे वो अभी नया नया पढ़ रहे होंगे, उनको पुराने टॉपिक्स रिवाइज करने, भी कुछ नया पढ़ना बाकी है, अभी तो अगस्त ही चल रहा है सर, अभी तो हमारा सिलेबस भी आधा नहीं हुआ है, बहुत सी जगह ऐसा हो रहा होगा। तो आपके पास एक सौ पैंतालीस दिन बचे हुए कम से कम, अगर हम मान के चले कि फर्स्ट अटेम्प्ट पंद्रह जुलाई के पंद्रह जनवरी के बाद हो, ठीक है। तो अब इसी में आपको अच्छे से सबसे पहले तो अपने प्रॉपर नोट्स बनाने हैं। अभी आपके पास इतना समय है, अच्छे से नोट्स बनाइए, प्रॉपर नोट्स बनाइए, बैकलॉग ना होने दें, नोट्स बनाएं जितने हो सके, जितने बेटा टेस्ट दें आपके, जो भी आपके जहां पर भी आप पढ़ रहे हैं, जो डाउटनट पर पढ़ रहे हैं, ऑनलाइन पढ़ रहे हैं या कहीं ऑफलाइन पढ़ रहे हैं, तो आपको टेस्ट, आपके जितने भी टेस्ट हो रहे हैं उनको रेगुलर आप दें और साथ के साथ उनका एनालिसिस जरूर करें, ताकि आपको ये पता चले ना कि मेरे नंबर कम क्यों आए, कौन से क्वेश्चन मेरे गलत हो रहे हैं, कहां पर मैं मार्क्स और बढ़ा सकता था। अगले पेपर में मैं उनको सही तरीके से एनालाइज करके अच्छे से तैयारी करूंगा ताकि वो और अच्छे तरीके से मेरे क्वेश्चन सोल्व होए सही। अब अगली बात, टेस्ट दो और मॉक टेस्ट, टेस्ट में आपके PYQs जरूर लगाएं। जिस एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं उसके पिछले सालों में ये देखें कि क्या-क्या चीजें बार-बार पूछी जा रही है, किस पैटर्न पर एग्जाम बार-बार आ रहा है।
मुश्किल से मुश्किल आप जैसे कि 2024 का एग्जाम देने वाले हो तो आप मुश्किल से पिछले पांच सालों के पिछले पांच सालों के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को फॉलो कर लें, मोर देन सफिशिएंट है। क्योंकि बेटा पिछले पांच सालों में हर साल आपको, अगर मैं 2019 की बात करूं, दो दो शिफ्ट में पेपर हुए हैं, अलग अलग अटेम्प्ट हुए हैं, तो आपके पास मौके बहुत ज्यादा हैं, ठीक है, बहुत सारे पेपर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो आप PYQs लगा लें, उनको बढ़िया समझ लें, डेफिनेटली सारा काम हो जाएगा। अच्छे से रिवीजन जरूर करें, नोट्स बनाएं, रिवीजन करना जरूरी है, टेस्ट लगाएं, PYQs। अब टेस्ट लगाने से सिलेक्शन नहीं होगा, सर मैं टेस्ट तो लगा रहा हूं लेकिन मैं प्रैक्टिस नहीं कर रहा हूं, तो टेस्ट में क्या नंबर आएंगे। प्रैक्टिस करो, टेस्ट लगाओ, मॉक टेस्ट लगाओ, PYQs करो, यही करना है बस। तो आपके पास ये 145 दिन है, जो बढ़िया करेगा वो मचाएगा और उसी का सिलेक्शन होगा। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा बेटा कि हमें मिनिमम क्या स्कोर रखना है हमारा, ताकि हम एक बढ़िया से डिसेंट एनआईटी में दाखिला ले सकें। और अगर हमने इतना स्कोर कर दिया तो हम आगे चल करके डेफिनेटली जेईई एडवांस्ड भी क्रैक कर देंगे। तो इसी के साथ आपको बहुत आपका बहुत बहुत धन्यवाद बेटा, ठीक है, थैंक यू। फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में, ऐसे ही मैं आपको टाइम टू टाइम गाइड करता रहूंगा। तो एक बात और, आप बच्चों ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि कौन-कौन बच्चा इस चीज को फॉलो करेगा अच्छे से, और आपका क्या ड्रीम है, कौन सा आपका ड्रीम कॉलेज है वो भी जरूर बताएं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।